नमस्कार मैं डॉक्टर अजे शर्मा चीफ मेडिकल डिरेक्टर और फाउंडर ओफ आईक्यू विजन प्रैविट लिमिटेड मैं एक ऑफ्थल्मॉलोजिस्ट हूँ आई सर्जन हूँ और आज मैं आपको मोतिया बिंद यानि की कैटरेक्ट के बारे में कुछ बताऊंगा ज जानकरी दूँगा जो आप सब के लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है जाननी मोतिया बिंद जैसे हम सब जानते हैं जिसको हम कैटरेक्ट भी बोलते हैं एक फिजिलोजिकल चेंज है एक लेंस का जो आग के अंदर कुदरती तोर पे रहता है एज के साथ वो लेंस जो बोलते हैं एक वी जान की सब ब्रह्त करते हैं जैसे की अंदर मोतिया बिंद जल्दी आ जाता है कुछ जो बहुत बहुत मोटा चौश्मा पहनते हैं highly myopic जो होते हैं उनमें जल्दी आने के chances होते हैं मोतिया बिन किसी trauma चोट लगने के कारण भी बन सकता है जिसको हम traumatic cataract बोलते हैं और मोतिया बिन किसी आख की और बिमारी के कारण भी हो सकता है जिसको हम complicated cataract बोलते हैं आख में कोई और बिमारी हो आख की सूजन हो उस कारण से भी कई बार जो मोतिया बिन बनता है उसको complicated cataract बोलता है मोतिया बिन सब ही को आएगा ये कह नहीं सकते लेकिन aging process है किसी को 50-55 साल की उमर में आ जाता है किसी को 70 साल में भी नहीं आता बढ़ हां अक्सर ये देखा गया है कि जो पहले ये range जो age group था वो तकरीबन 60-65 की उमर के बाद शुरू होता था अब वो थोड़ा early आ गया साथ-8 साल पहले लोग अभी से ज़्यादा complaint लेके आते हैं इसकी जानकारी होना जरूरी है लेकिन उसके साथ-साथ आपके लिए ये जानना जरूरी है कि आपकी आँखों की जाँच साल में एक बार 40 साल की उमर के बाद जरूर होनी चाहिए ताकि कि आपको कोई चश्मे का नंबर है या आपके आँखों का प्रेशर बढ़ा हुआ है या आपके परदे के अंदर कोई तकलीफ है या आपको मोतिया बिंदा है ये उस जाँच से पता चल जाएगा अर्ली जाँच करने का यही फायदा है कि अर्ली जाँच करी अर्ली जाँच से हमें यह पता चल गया कि आपको अगर मोतिया एक attract है तो हम timely intervention कर सकते हैं timely उसकी treatment कर सकते हैं पहले अक्सर लोग आया करते थे जब लोगों को दिखना बिल्कुल बंद हो जाता था और तब वो operation के लिए आते थे क्योंकि उस वक्त जिस type के operation होते थे उस वक्त वही type का मोतिया suitable होता था सहजरी के लिए जितना पक जाए उतना आराम से निकलता था लेकिन आजकल जो नई टेकनीक आ गई है उसके इसाब से जब आजकल हम बोलते हैं जब आपकी जो देखने की श्रमता है जो है जब आपकी रोज मर्रे का काम आप अपनी उस निगा से ना कर पाएं तो देट इस दा राइट टाइम कि हमें सहजरी करनी चाहिए वो नहीं है कि बिल्कुल दिखना बंद हो जाए तो हम सहजरी करेंगे ऐसा नहीं करना चाहिए जतना मोतिया हाड होगा उतना सर्जिरी करना मुश्किल हो जाता है जो नई टेक्निक जिनके बारे में हम बात करने हैं जो की है फेको इमल्सिफिकेशन जिसको बोलते हैं स्टेचलेस कैटरेक्ट सर्जिरी और दूसरा जो आज का लेटेस सर्जिरी है यह सब जो surgical treatment है इनके लिए किसी भी वक्त पे जब आपको लगे निगाह आपकी कम हो रही है और आपकी day to day रोज मरे की जिन्दगी आप नहीं जी पा रहे हो डंग से आपको surgery करा लेनी चाहिए surgery के जो तरीके आजकल बहुत simple और बहुत safe है सबसे बड़ा important चीज होती है पेशन्ट डरता है कि surgery के नाम से ही कि मुझे कुछ operation कराना है surgery करानी है तो क्या होगा मेरा तो ऐसा नहीं है आजकल तरीके बहुत safe हैं बहुत अराम से हम operations आजकल कर सकते हैं और इसको मैंने बोला फेको emulsification यह stitchless cataract surgery होती है हम इसमें कोई टाका नहीं लगाते कोई टीका नहीं लगाते आग के अंदर कोई बहुत लंबी पटी नहीं लगते और पेशन्ट को फोड़ा सा पैश लागा के घर भेजते हैं दो घंटे के बाद पेशन्ट की dressing उतर के और पेश जो उतार देते हैं और पेशन्ट अपना routine काम कर सकता है और इसके साथ साथ आपको यह जानना जरूरी है कि यह type of दूसरा जो मैंने बताया robotic surgery के बारे में उसमें mainly जो steps होते हैं cataract surgery के वो robot करता है FM2 laser करती है और इसके साथ जो important जीज़ है कि आपके साथ इसके अंदर जो lens डलता है आजकल कोई भी operation बिना lens के नहीं होता हर कोई ना कोई type का lens जरूर डला जाता है जिसके अंदर तीन major type के lens है आजकल एक जो सिर्फ दूर के लिए देखता है जिसको हम monofocal lens बोलते है एक जिसको हम आजकल इडॉफ बोलते है जिसमें elongated depth of focus है वो lens ह जो दूर के लिए और mostly intermediate क्यों आजकल intermediate काम बहुत है computer का आपका पढ़ने का mobile देखने का यह उसके लिए और तीसरा होता है trifocal lenses जो दूर नजदीक और intermediate तीनों देखते हैं तो इन तीनों lenses में से patient decide कर सकता है choose कर सकता है कौन सा lens उसको लगवाना है यह 24 डॉक्टर के उपर आ चाहिए आपको कौन सा lens लगना चाहिए लेकिन इसमें खर्चा differ करता है हर lens के अंदर वह खर्चा आपको decide करना है कि आप कितना खर्चना चाहते हैं simple procedure है 10 से 15 मिनिट में surgery हो जाती है लेकिन operation theater में आपको 15 मिनिट के बाद भार आ जाते है overall time आपका total hospital के अंदर डेट से 2 घं जा रहा है आपको घवराने की बिल्कुल ज़रत नहीं operation के बाद हलका सा या तो काले चश्मे के साथ या हलका पैट लगा के आपको घर बेजते हैं दो गरंटे के बाद उस पैच का उतार सकते हैं और साथ उसके बाद फिर आपकी आख में डालने की दवाईयां शुरू होत हैं सिरफ दो दवाई दिन में तीन चार बार डलती है नॉर्मल केसिस के अंदर तो इसलिए कोई ऐसा लंबा चोड़ा काम नहीं है तीन से चार दिन का आपका परेज हम रखते हैं कि थोड़ा घर पे रहिए बाहर मत निकल लिए ताकि घर का अट्मोसफेर हम मानते हैं कि ठ जच ना करें सफाई करने के तरीके बताये जाते हैं आख आपको साफ करनी पड़ती है अबली हुई कॉटन से या आजकल वाइप साते हैं उससे सिर पे पानी डालके नहीं ना ना होता कुछ दिन के लिए मेवी पांच-छे दिन के लिए ताकि आख के अंदर पानी ना है उ लेकिन आम तोर पे फिर भी अगर ऐसा हो भी जाए तो कोई नुकसान जादा नहीं होता चार अफ़ते की दवाई होती है बीच में डॉक्टर को दिखाना जरूरी है पहले दिन ऑपरेशन के बाद उसके बाद एक अफ़ते बाद उसके बाद टोटल तीन अफ़ते के बाद तो द्यान रखिए मोतिया बिन मोसली सभी को आता है इसके लिए डॉक्टर के पास जाएए अपनी जाच कराईए डरने की कोई बात नहीं है बहुत सेफ प्रोसीजर्स हैं या सरजरी के प्रोसीजर्स हैं आप सरजरी कराएंगी आपको दृष्टी मिलेगी जिस भी वक्त निगा कम है आपका काम कम हो जाता है दृष्टी पूरी निगा मिलने के बाद आप फिर से अपना जीवन ढंक से और एक स्माइल के साथ जी सकते हैं दन्यवाद